Everyone in our channel CUET WORLD। और इस वीडियो में हम लिबरलिज्म को आगे पढ़ेंगे। इससे पहले हमने अपनी लिबरलिज्म और रियलिज्म के ऊपर वीडियो अपलोड करी है, तो अगर आपने इस वीडियो से पहले उन वीडियोस को नहीं देखा है तो सबसे पहले जाके आप उन वीडियो को देखो, तब आपको एक पूरा सेंस मिलेगा। इस वीडियो में हम कंटिन्यू करते हैं। हमने इससे पहले liberal school of international relation के बारे में समझा था, उससे पहले हमने realist school of international relation के बारे में समझा था। तो लिबरल स्कूल में जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो थिंकर्स है, की थिंकर्स हैं, जैसे अगर मैं जॉन लॉक की बात करूँ, इमैनुअल कांत की बात करूँ, जे एस मिल की बात करूँ, तो यहाँ से क्वेश्चंस हमेशा बनते रहते हैं। जो CUET का आप एग्ज़ाम दोगे और अगर आप नेट का भी एग्ज़ाम दोगे, किसी भी प्रकार का अगर आप पॉलिटिकल साइंस का एग्ज़ाम दोगे तो वहाँ पे आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। Now moving ahead, जैसे हमने बहुत सारी बात की थी अपने पिछले वीडियो में, अगर हम जॉन इकनबरी की बात करें तो वहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। तो इसमें मेनली हम वही टॉपिक उठाते हैं जहाँ से सीधा सीधा क्वेश्चन आता है। इस वीडियो में हम जो थीम्स है लिबरलिज्म के उस पर बात करेंगे। तो थीम्स जैसे लिबरल स्कूल जो है वो एक अम्ब्रेला की तरह है और इस स्कूल के अंदर में और भी बहुत सारी you know different kinds of theories है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्कूल आते हैं जो कि लिबरल अंडरस्टैंडिंग को समझाते हैं। तो अपने वीडियो में हम यही समझेंगे कि लिबरल अंडरस्टैंडिंग क्या है। आ, मैं सबसे पहले स्कूल की अगर बात करूँ लिबरलिज्म के अंदर में, तो वो है इंटरडिपेंडेंस लिबरलिज्म। तो इंटरडिपेंडेंस नाम से ही पता चलता है कि इस स्कूल का जो मेन थीम है वो ये है कि अगर हम इंटरनेशनल ऑर्डर की बात करते हैं तो जो रियलिस्ट अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि हम हमेशा एक दूसरे से कंपटीशन में रहते हैं, हम हमेशा जो है एक दूसरे पे अटैक करने की सोचते हैं, हम पावर को मैक्सिमाइज़ करते हैं या सिक्योरिटी को मैक्सिमाइज़ करते हैं। लिबरल स्कूल इसका उल्टा बोलता है, वो बोलता है कि नहीं, ऐसा नहीं होता है। हम एक्चुअली क्या है कि इस दुनिया में हम क्या है कि हम एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं। तो अभी का जो ग्लोबल ऑर्डर अगर आप देखोगे, अभी का जो आप दुनिया देखोगे, तो उसमें आपको ये चीज़ें समझनी पड़ेंगी कि अब पहले वाली बात नहीं रह गई है। और मेनली जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जैसी संस्थाएं हैं और बहुत सारी ऐसी संस्थाएं हैं जो कि वर्ल्ड लेवल पे काम कर रही है, जो कि इंटरनेशनल लॉज को डिसाइड कर रही है, तो वहाँ पे क्या हो गया है कि एक लिबरल ऑर्डर बन गया है। और इसमें क्या है कि हम जो देश है, जो नेशन स्टेट है, वो एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। तो अब हम एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं और उसके कारण अब हम कॉपरेशन की ज़्यादा बात करते हैं, हम नेशन के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड बढ़ाने की बात करते हैं। So it is assumed that economic interdependence developed through trade and commerce help build cooperative, you know, ties among the nation. तो अब क्या है कि cooperative ties बनने की हम बात करते हैं। So this position can be traced uh, back to the commercial liberalism in 19th century.
This form of liberalism emphasize the economic and international benefit of free trade. तो हम फ्री ट्रेड की बात करते हैं, ये जो टाइप, ये जो इंटरडिपेंडेंस लिबरलिज्म है, ये बात करता है कि फ्री ट्रेड से हम कैसे इंटरनेशनल रिलेशन को इम्प्रूव कर सकते हैं, leading to mutual benefit and general prosperity as well as peace among state. और अगर हम फ्री ट्रेड की बारे बात करेंगे, अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार बढ़ाने की बात करेंगे, तो वहाँ पे ज़्यादा हमें शांति देखने को मिलेगी। So like it was based on the idea of economist David Ricardo. तो डेविड रिकार्डो का जब आप uh, पढ़ोगे, उनकी रीडिंग्स अगर आप पढ़ोगे, तो उसमें उन्होंने इसकी बात बहुत ज़्यादा की है कि अब क्या है ना कि एक देश और दूसरे देश के बीच में जो ट्रेड होता है, इससे क्या है कि सबको एक कॉम्पेरेटिव एडवांटेज है। तो कॉम्पेरेटिव एडवांटेज का थ्योरी भी डेविड रिकार्डो ने दिया था कि अगर मान लो कि इंडिया और चाइना के बीच में ट्रेड हो रहा है, तो कुछ चीज़ें ऐसी है जिसमें इंडिया काफ़ी अच्छा कर रहा है, कुछ चीज़ें ऐसी है जिसमें चाइना अच्छा कर रहा है। तो बजाय कि हम एक दूसरे पे अटैक करें, अगर हम एक दूसरे से ट्रेड करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और वही एक ग्राउंड बन सकता है जहाँ पे ज़्यादा वॉर्स ना हो। So and Manchester liberals Richard Cobden और जॉन ब्राइट, तो वो इसी स्कूल से बिलोंग करते हैं। तो थिंकर्स भी आपके पूछे जाते हैं बहुत बार किताब में, uh, जो क्वेश्चन है उसमें, तो वो आप जब तक आप कंसेप्ट नहीं समझोगे तो वो नहीं समझ में आएगा। At the centre of it was the belief in the virtues of free trade. और ये फ्री ट्रेड की बात करते हैं कि अगर जब आप इकोनॉमिक बैरियर्स हटाते हो, जब आप अपने नेशन से, जैसे कि हमने भी देखा था कि 1991 में हमारे यहाँ पे लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन जो एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे, तो उससे क्या होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार कर पाते हैं और उससे जो वॉर है उसकी संभावनाएँ कम हो जाती है। Cobden and Bright praised free trade because it builds the bond of eternal peace uh, between different race and nation. तो the bond of eternal peace की बात करते हैं कॉब्डन और Bright. The scholar of, of neo-liberal school of international relation like uh, Keohane and Joseph Nye, they gave concept of complex interdependence. तो अगर हम जोसेफ नाई की बात करें, क्यूहन की बात करें, तो इन्होंने कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस का कंसेप्ट दिया था, by which they indicated toward a complex network interdependency among various constituent of global order, wherein people and government of different countries get affected by what happens elsewhere in the world. तो वो बोल रहे हैं कि अब देखो वर्ल्ड अब सिर्फ इंटरडिपेंडेंट, ऐसा नहीं है कि इंडिया चाइना से डिपेंडेंट है और चाइना इंडिया पे डिपेंडेंट है, ये तो है ही, उसके साथ हम अब एक कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस की बात करते हैं कि अब जैसे रसिया और यूक्रेन का अगर मैं वॉर का एग्जाम्पल लूँ, तो रसिया यूक्रेन में हो रहा है, युद्ध हो रहा है, इससे सिर्फ उन दोनों देश पे असर नहीं पड़ता है, इससे पूरे ग्लोबल ऑर्डर पे असर पड़ता है। तो अब हम क्या है कि कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस की बात करते हैं। अगर यूएस सैंक्शन लगाता है किसी कंट्री पे तो उससे उस कंट्री पे फ़र्क नहीं पड़ता है, उससे और भी बहुत सारी इकॉनमीज पे फ़र्क पड़ता है, है ना। तो अब पूरा जो ग्लोब है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेडली, और हम बोलते हैं कि एक कॉम्प्लेक्स तरीके से एक दूसरे से जुड़ चुका है।
Okay, so, so by which they indicate toward a complex network interdependency among various constituent of global order, wherein people and government of different countries get affected by what happens elsewhere in the world. तो दुनिया में कहीं भी कुछ भी होता है तो उससे हमें प्रभाव पड़ता है। This interdependency ranges from economic realm to the range of other issues including climate change, development and poverty, uh, poverty reduction and human rights. तो बहुत सारी चीज़ों पे फ़र्क पड़ता है। मैं क्लाइमेट चेंज की ही बात करूँ, अब क्लाइमेट एक ऐसा टॉपिक है, आपको पता है कि क्लाइमेट किसी एक देश का नहीं होता है, क्लाइमेट नोज नो बाउंड्री है ना, कि अगर इंडिया का बाउंड्री है तो ऐसा तो नहीं कि अगर हम इंडिया में न्यूक्लियर वेपन का मतलब अगर परीक्ष-, परीक्षण करेंगे तो उसका असर जो है और कंट्रीज़ पे नहीं पड़ेगा, या अगर अमेरिका कहीं पे कर रहा है तो उसका असर दूसरे, अब क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, अगर हम ज़्यादा पॉल्यूशन करेंगे तो वो हर पूरे दे पूरे विश्व को अफेक्ट करेगा। ओके, सो बहुत सारी अब चीज़ें आ गई है आज के समय में जो कि इंडिविजुअल लेवल से काफ़ी ऊपर है। तो इंटरडिपेंडेंस का मेनली मतलब यही होता है कि हम अब एक दूसरे से ज़्यादा क्लोज हो गए हैं। कम्युनिकेशन, चाहे वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के कारण हो, चाहे वो you know ways of communication जो बहुत ज़्यादा ईजी हो गए हैं उसके कारण हो। Now the second point is the distinction between the weak liberals and strong liberals. अब इस, अ, वीक लिबरल्स और स्ट्रॉन्ग लिबरल्स भी दो स्ट्रीम है इसमें। जो स्ट्रॉन्ग लिबरल है वो बिलीव करते हैं that an environment of peace, cooperation and integration has developed in the international system which has enabled states to get rid of uncertainty and instability of the anarchical order. तो वर्ल्ड का जो एनार्किकल ऑर्डर था, जैसे हम ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया की बात करते हैं, जब हम, अ, रियलिस्ट अंडरस्टैंडिंग से जब देखते थे तो उनका ये मानना था कि भाई देखो दुनिया के में कोई सरकार नहीं है, सारे नेशन अपने अपने यू नो पावर पॉलिटिक्स के लिए काम कर रहे हैं, नेशन का अपना एक नेशनल इंटरेस्ट होता है। तो जो स्ट्रॉन्ग लिबरल्स है वो बिलीव करते हैं कि अब ऐसा नहीं है, ये इंटीग्रेशन और कॉपरेशन के कारण क्या हो चुका है कि ये जो एनार्किकल ऑर्डर है हम इससे काफ़ी हद तक ऊपर उठ गए हैं। जबकि वीक लिबरल्स है वो एक्सेप्ट करते हैं the role of anarchy in shaping behaviour of states. तो स्ट्रॉन्ग लिबरल जो है वो तो पूरा पूरा बोलता है कि नहीं भाई अगर इंटरडिपेंडेंस है, अगर लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर की हम बात करते हैं तो वहाँ पे हम अब इन सब चीज़ों से ऊपर उठ गए हैं कि कौन किस पे अटैक कर देगा। लेकिन जो वीक लिबरल्स है वो मानते हैं कि इंटर जो इंटरनेशनल रिल्म है, जो इंटरनेशनल अब हम अब, अब ग्लोबल ऑर्डर है, वहाँ पे एनार्की है और वो शेप करता है स्टेट के बिहेवियर, बिहेवियर को। So they in their theoretical assumption come closest to neo realist. तो वो जो वीक लिबरल्स है वो लगभग नियो रियलिस्ट के आसपास आ जाते हैं कि नहीं देखो जो हमारा बिहेवियर है, और ऑब्वियसली अगर आप इंटरनेशनल, अ, रिलेशन को अच्छे से समझोगे तो आपको ये दिखेगा कि सब कुछ अच्छा अच्छा तो नहीं हो रहा है ना। When Russia was attacking Ukraine, attack तो कर रहा है ना, रसिया जो है वो अपना पावर देख रहा था, Ukraine was you know trying to do something like कि वो नेटो का पार्ट बनना चाहता था and it was you know going to hurt Russia in many ways.
तो रसिया अपने नेशनल इंटरेस्ट को सिक्योर करने के लिए उसने यूक्रेन पे हमला किया, और अभी रसिया पावरफुल है, no one can you know say और स्टैंड अगेंस्ट हिम, और बहुत ज़्यादा उसको असर नहीं पड़ता। असर पड़ता है ऑब्वियसली, सैंक्शंस लगते हैं तो इकोनॉमिक स्लोनेस आता है, रिसेशन आता है, बट जो नेशनल सिक्योरिटी है उसको तो वो अंडरमाइन नहीं कर सकता ना। तो अगर हम लिबरल की बात समझें कि नहीं भाई एकदम पूरा पूरा सब कुछ बढ़िया चल रहा है तो रसिया फिर अटैक ही क्यों करता, ठीक है। Now there is a distinction between high politics and low politics of international relation. अब ये कुछ टर्म समझने बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम इंटरडिपेंडेंस लिबरलिज्म की बात करते हैं तो सिर्फ यही नहीं है, क्योंकि अब आप देखोगे कि क्वेश्चन एक तो आपके पूछे जाते हैं जो कि एकदम वन लाइनर टाइप के हो, दूसरे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ना आजकल जो कि कंसेप्चुअल आधार पे है, वहाँ पे आपको स्टेटमेंट और अदर रीजनिंग के फॉर्म में क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें काफ़ी काम आएंगी। तो अगर हम हाई पॉलिटिक्स और लो पॉलिटिक्स की बात करें तो high politics is concern with the issues of you know security and survival of the state. अगर हम हाई पॉलिटिक्स की बात करें तो वो कंसर्न है कि भाई हमारा स्टेट कैसे सुरक्षित रहे, हम सिक्योरिटी की बात करते हैं, हम स्टेट के सर्वाइवल की बात करते हैं। अगर हम लो पॉलिटिक्स के बारे में बात करें so it takes into you know fold broader issues like welfare, environmental protection and political justice. So अभी भी जो टॉप ऑर्डर पे जो हम पॉलिटिक्स करते हैं उसमें पहले तो हम यही बोलते हैं कि भाई पहले हम सुरक्षित रहेंगे हमारा। Now you can see you know this, अगर आप अपने फॉरेन जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है एस जयशंकर, उनका स्पीच देखोगे तो वो भी अब यही पॉइंट बोल रहे हैं कि you know the problem of the world और we can say that the problem of Europe is not the problem of India. India के पास क्या है, इतनी बड़ी जनसंख्या है, we have to you know take care of the people, we have to take care of you know 1.3 billion people, और वहाँ पे हमें ऑयल चाहिए, हमें तेल चाहिए, और आए किसी दिन, दो दिन, तीन दिन पे यूएस अपने नेशनल इंटरेस्ट के लिए किसी ऐसे देश पे सैंक्शन लगा देगा तो उससे तो फिर हमारा नुकसान हो गया ना। तो हाई पॉलिटिक्स में हम हमेशा किसको रखते हैं कि भाई सबसे पहले हमारा स्टेट सर्वाइव करना चाहिए। अगर हमारे पास ऑयल नहीं रहेगा, अगर हम सैंक्शंस के कारण सिक्योरिटी के लिए कोई विमान नहीं खरीदेंगे, अभी आपने देखा होगा कि इंडिया ने जो एस फोर हंड्रेड का डील था वो पूरा साइन कर दिया, क्यों? क्योंकि ये हाई पॉलिटिक्स का बात था। लो पॉलिटिक्स, हाँ, अब हम जब इसके नीचे आते हैं, जब हमको पता है कि नहीं अब हमारा देश सिक्योर है, तब हम बात करते हैं वेलफेयर की, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन की, पॉलिटिकल जस्टिस की। सो you know जब आप मैस्लोज नीड ऑफ हायरार्की को पढ़ोगे तो उसमें भी मैस्लो ने यही बताया है कि सबसे जो बेसिक प्रायोरिटीज़ है वो पहले फुलफिल होनी चाहिए। जैसे अगर हमको रहने के लिए घर मिल रहा है, अगर हम इंटरनेशनल रिलेशन की बात करेंगे तो इंडिया क्या है, हमारा घर है, खाने के लिए खाना मिल रहा है, तब हम इसके ऊपर फिलोसॉफिकल लेवल पे बात करेंगे कि नहीं भाई चलो जस्टिस होना चाहिए, इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहिए। तो ये डिस्टिंक्शन जो है ये हाई पॉलिटिक्स और लो पॉलिटिक्स का है।
तो ये एक टीनेंट जिसको हम बोलते हैं, एक वर्जन ऑफ Liberalism है, इंटरडिपेंडेंस Liberalism, जिसमें आपके थिंकर हो गए जैसे, अ, क्योन हो गए, नाई हो गए, जोसेफ नाई हो गए, डेविड रिकार्डो जो थे वो एक्चुअली एक इकोनॉमिस्ट थे, लेकिन उनकी थ्योरी कहीं ना कहीं जो है वो इस चीज़ पे ही इंडिकेट करती थी कि अगर एक कंट्री दूसरे कंट्री से ट्रेड करेगा तो काफ़ी कॉपरेशन हो सकता है। आगे बात करते हैं, अ, रिपब्लिकन Liberalism की। रिपब्लिकन Liberalism क्या होता है? See, liberals give a special importance to political and constitutional structure of a state in shaping its behavior in international sphere. तो जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दूं कि एक, अ, कोट है या एक सेइंग है कि जो डेमोक्रेसी होती है ना, वो आपस में ज़्यादा लड़ाइयाँ नहीं करती हैं। If there are, you know, there are two democratic country, they will never go for war. Why? Because democratic country में क्या होता है कि द रिप्रेजेंटेटिव, ऑब्वियसली जो रिप्रेजेंटेटिव होगा वो रूलर होगा, सो जो रिप्रेजेंटेटिव है उसको टेक केयर करना पड़ता है, वो he is a responsible person. और पीपल कभी नहीं चाहते वॉर हो, लोग कभी नहीं चाहते, क्योंकि वॉर चाहे उससे हार हो या जीत हो, दिक्कतें बहुत ज़्यादा आती हैं। तो <clears throat> अगर दो डेमोक्रेसी है ना तो वहाँ पे वॉर होने की संभावनाएं कम जाती है। तो अगर हम डेमोक्रेसी, अगर पूरा विश्व डेमोक्रेटिक हो गया तो उसमें ज़्यादा ये चांस है कि वहाँ पे वॉर कम होगा, पीस ज़्यादा होगी और ट्रेड, इंटरनेशनल ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा होगा। तो पॉलिटिकल और जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर है किसी स्टेट का वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है। According to liberal, republic regimes जो होते हैं, unlike their authoritarian counterparts, seek their legitimacy from people it is constituted of, and since human by nature prefers peace over conflict. Obviously जैसे अगर मैं नॉर्थ कोरिया की बात करूँ तो नॉर्थ कोरिया का जो, जो भी, अ, मतलब वहाँ का प्रेसिडेंट है वो आए दिन धमकी देते रहता है कि I will use nuclear weapon and this this. तो क्यों देता है? क्योंकि अगर मैं चाइना की ही बात करूँ तो चाइना अथॉरिटेरियन है, तो वहाँ पे क्या है कि पीपल का कोई रोल नहीं है उसके डिसीजन मेकिंग में। तो जो रिजीम चाहेगा, जो you know वहाँ का पॉलिटिकल जो हेड है, जो वहाँ का अथॉरिटी है, जो वो चाहेगा वो कर देगा। लेकिन डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं हो सकता। और यही बेसिस है रिपब्लिकन Liberalism का कि republican regimes are most you know more likely to maintain peace in international politics. अगर रिपब्लिक होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे हमें देखने को मिलेगा कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में शांति बनी हुई है। Now contrary to this, authoritarian regimes are immunized from popular pressure and have strong and powerful armies. Since force is, uh, their main instrument for maintaining their, uh, rule in domestic politics, they tend to employ the same means to deal with the international issues and then conflict with the other state. अब जैसे जो अथॉरिटेरियन रिजीम है ना, वो मेन अपना, uh, मतलब, uh, जो उनका वेपन है वो अथॉरिटी है, वो वायलेंस को यूज करते हैं इवन इन डोमेस्टिक पॉलिटिक्स। अगर मान लो कि कोई अथॉरिटेरियन रिजीम है, टोटलिटेरियन रिजीम है, बहुत ज़्यादा तानाशाहिक देश है, तो अगर वहाँ उसके देश के अंदर में भी अगर कोई प्रोटेस्ट होगा तो वो क्या यूज करेगा, वो आर्मी का यूज करेगा, वो मिलिट्री का यूज करेगा, पुलिस का, मतलब अलग-अलग मीडियम ऑफ रिप्रेशन को यूज करेगा।
और अगर इंटरनेशनल अफेयर में भी कुछ हुआ तो वो बिना कुछ सोचे समझे हथियार का इस्तेमाल करेगा। So that's why there is a thesis called democratic peace thesis, जहाँ पे आपको इमैनुअल कांत को पढ़ना है और बहुत जगह पे इमैनुअल कांत के परपेचुअल पीस से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, चाहे वो नेट जे आर एफ हो, चाहे वो CUET का एग्जाम हो, या चाहे वो पहले का जो Jnu का होता था उसमें भी बहुत बार पूछा जा चुका है। तो इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। Now what is this theory of democratic peace? The theory states that democratic state have more peaceful and cordial relation among themselves than with authoritarian state. So that is, a democracy is more likely to attack another democracy, while conflict between a democracy and an authoritarian regime and among authoritarian regimes are always a possibility. तो ये कहते हैं कि जो डेमोक्रेटिक रिजीम्स होते हैं वो ज़्यादा पीसफुल होते हैं और उनके बीच में का, का जो रिलेशन हो तो काफ़ी कॉर्डियल होता है, तो बहुत कम पॉसिबिलिटी है कि वहाँ पे कन्फ्लिक्ट होगी। So the theory was first advanced by Immanuel Kant. Immanuel Kant साहब ने ये थ्योरी सबसे पहली बार दी थी। So according to whom establishment of perpetual peace in relation among the sovereign nation required the transformation of individual consciousness. तो इन्होंने तीन बातें करी थी। पहला तो कि पहला कि इंडिविजुअल जो कॉन्शसनेस है उसमें ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए। दूसरा है कि रिपब्लिकन कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होना बहुत ज़रूरी है। पहला तो ये कि हम ही बिलीव करते हैं, हम ही सोच रहे हैं जो इंडिविजुअल नागरिक है कि हमें वॉर करना है, तब तो बात ही अलग है। रिपब्लिक कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म कहने का मतलब होता है कि हमारे यहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका हेड ऑफ द स्टेट है वो इलेक्टेड मेंबर होना चाहिए, कहने का मतलब एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन होना चाहिए। A federal contract among states to abolish war, और नेशन स्टेट के बीच में जो है एक कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए कि हमें वॉर नहीं करना है। So the claim about the you know pacific nature of democratic state was revived by Michael Doyle in 1980s, uh, who said that liberal states have created a separate peace. He recognized that the liberal democracies are, you know, as aggressive as many type of state in their relation with authoritarian re-, uh, regime and stateless people. So, you know, see this जो ये claim था पूरा का पूरा, the claim about the, you know, pacific nature of democratic state, this was revived by Michael Doyle. 1980 में उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, ये एक सेपरेट पीस की बात करते हैं, and he recognized that the liberal democracy are as aggressive. अब जैसे मैं बात करूँ यहाँ पे पाकिस्तान और इंडिया की, इंडिया और पाकिस्तान, चलो पाकिस्तान, अ, डेमोक्रेसी नहीं है, आर्मी का रूल है, बट कमोबेश वहाँ पे क्या है कि, अ, डेमोक्रेसी को मतलब कि हम कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत डेमोक्रेसी है वहाँ पे। इंडिया तो पूरा डेमोक्रेटिक है, है ना। नाउ यहाँ पे क्या होता है, हमारे यहाँ पे ना हमारे लोग जो है वॉर को ग्लोरीफाई करते हैं या वो नेशनलिज्म को इस सेंस में समझते हैं कि अगर हम किसी दूसरे नेशन से हेट कर रहे हैं या उस पर you know attack करने की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हमारा नेशनलिटी और नेशनलिज्म जाता है। तो वहाँ पे माइकल डॉयल यही बोलते हैं कि ऐसा भी नहीं है। Uh, in Francis Fukuyama in his celebrated essay the end of history, end of history से काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
He declared that the tri- triumph of the liberalism over all other ideology contending the you know liberal state uh, were more stable internally and more peaceful in their internal relation. तो एंड ऑफ हिस्ट्री में मेनली फुकुयामा यही स्टेट करना चाहते हैं कि जो ये पूरा का पूरा डिबेट है कि कौन सा आइडियोलॉजी बढ़िया है, लिबरलिज्म अच्छा है या रियलिज्म अच्छा है या मार्क्सिज्म अच्छा है, तो उसमें कहते हैं कि अब ये डिबेट ख़त्म हो चुका है, ये हिस्ट्री ख़त्म हो चुकी है और जो लिबरलिज्म है वो हर फॉर्म में जीत चुका है। क्यों? क्योंकि लिबरल जो है वो बेस्ट पॉसिबल थिंग है जो ह्यूमन कर सकता था। लिबरल स्टेट हो गया, डेमोक्रेटिक यू नो कंट्री हो गया, कैपिटलिस्ट जो या वेलफेयरिस्ट जिसको हम बोल सकते हैं कि जो टेंडेंसी हो गई या जो पॉलिसीज़ हो गए, और उसमें भी वो यही बात करते हैं कि जो लिबरल स्टेट है वो काफ़ी पीसफुल रिलेशन को मेंटेन करना चाहते हैं। He said that collapse of Soviet Union marked the end of any kind of challenge to the liberal system of the world order and, uh, which has emerged and victorious in ideological contest, and that is that, that it will remain the only dominant system in the coming generation. So mainly 1991 में आपको पता है कि जो सोवियत यूनियन है उसका यू नो वो ख़त्म हो जाता है, बहुत सारे स्टेट निकलते हैं उसके अंदर में से। और सोवियत यूनियन में क्या था कि वो कम्युनिज्म का जो आइडियोलॉजी था वो सबसे जो हम कह सकते हैं कि प्रोमिनेंट फॉर्म में था वो सोवियत के अंदर में था। लेकिन सोवियत खुद अपने आप में एक ऑथोरिटेरियन रिजीम बन चुका था। वो अपने ही, जैसे कि अगर मैं बात करूँ सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की, चाहे वो कजाकिस्तान हो, तजाकिस्तान हो, या जितने भी ये वैसे कंट्रीज़ थे जो सोवियत यूनियन का पार्ट थे, उन पे ही सोवियत ने बहुत ज़्यादा रिप्रेशन कर दिया था। उन देशों को ही बहुत ज़्यादा दबा के रखा गया था। वहाँ पे एथनिक वायलेंस होता था, गुलैक्स के नाम पे बहुत ज़्यादा यू नो, अ, मतलब एट्रॉसिटी होती थी लोगों पे। तो जब वो सिस्टम कोलैप्स करता है तब वहाँ पे एक चीज़ सामने निकल के आती है कि अब आइडियोलॉजिकल डिबेट ख़त्म हो चुका है और जो लिबरल अंडरस्टैंडिंग है यही सबसे जो हम कह सकते हैं कि सही है और ये काफ़ी पीस को हम कह सकते हैं कि मेंटेन करके रखती है। तो ये जो था ये था रिपब्लिकन लिबरलिज्म। इसके बाद है, अ, लिबरल इंस्टीट्यूशनलिज्म और एक और टॉपिक है जिसको हम बोलते हैं English school of international relation. तो नेक्स्ट वीडियोस में हम, अ, इन सब टॉपिक पे बात करेंगे धीरे-धीरे और ये, ये सीरीज़ आते रहेगी। बहुत सारी वीडियोस जो है वो हम आपको यहाँ पे देने की कोशिश करेंगे। और, अ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.